चीन से कराची जा रहे जहाज को भारत ने मुंबई तट पर रोका, परमाणु व मिसाइल कार्यक्रम से जुड़ा सामान होने की आशंका। चीन से कराची जा रहे जहाज को भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने मुंबई के नहावा शेवा बंदरगाह पर इस संदेह पर रोक लिया है कि इसमें परमाणु कार्यक्रम के दोहरे उपयोग वाली सामग्री भेजी जा रही थी। इसका इस्तेमाल पाकिस्तान के परमाणु और बैलिस्टिक मिसाइल कार्यक्रम के लिए किया जा सकता था। सीमा शुल्क अधिकारियों ने खुफिया इनपुट के आधार पर 23 जनवरी को कराची जा रहे व्यवसायिक जहाज सीएमए सीजीएम अतिल्ला को रोक लिया और जहाज में लदी खेप का निरीक्षण किया। जहाज पर माल्टा का ध्वज लगा था। जहाज में परमाणु व मिसाइल कार्यक्रम से जुड़ा सामान होने की आशंका। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की टीम ने भी खेप का निरीक्षण किया और प्रमाणित किया कि इसका इस्तेमाल पाकिस्तान अपने परमाणु कार्यक्रम के लिए कर सकता है। विशेषज्ञों के अनुसार जहाज पर लदा सामान पाकिस्तान के मिसाइल विकास कार्यक्रम के लिए महत्वपूर्ण उपकरणों के निर्माण में उपयोगी हो सकता है। अधिकारियों ने जहाज पर लदे माल का किया निरीक्षण। बंदरगाह के अधिकारियों ने खुफिया जानकारी प्राप्त होने के बाद भारतीय रक्षा अधिकारियों को सतर्क कर दिया था, जिन्होंने जहाज पर लदे माल का निरीक्षण और अपने संदेह की सूचना दी। इसके बाद खेप को जब्त कर लिया गया। अधिकारियों के अनुसार पाकिस्तान और चीन द्वारा संभावित प्रसार की रोकथाम के लिए यह जब्ती की गई है। सुरक्षा एजेंसियों की गहन जांच से पता चला है कि 22,180 किलोग्राम वजनी ये खेप Taiyuan mining import and export company limited द्वारा पाकिस्तान स्थित कॉस्मोस इंजीनियरिंग के लिए भेजी गई थी। पहले भी जब्त की जा चुकी हैं सैन्य वस्तुएं। ये मामला पहला नहीं है जब भारतीय बंदरगाह अधिकारियों ने चीन से पाकिस्तान भेजी जा रही ऐसी दोहरे उपयोग वाली सैन्य वस्तुओं को जब्त किया है। कॉस्मोस इंजीनियरिंग एक पाकिस्तानी रक्षा आपूर्तिकर्ता कंपनी है। ये 12 मार्च 2022 से निगरानी सूची में है। उस समय भी भारतीय अधिकारियों ने नहावा शेवा बंदरगाह पर ही एक इतालवी कंपनी निर्मित थर्मोइलेक्ट्रिक उपकरणों की खेप को रोक दिया था। भारतीय एजेंसियां जहाज पर मौजूद सामान की जांच पड़ताल में जुटी। अधिकारियों को आशंका है कि पाकिस्तान यूरोप और अमेरिका से प्रतिबंधित वस्तुओं को प्राप्त करने के लिए चीन का उपयोग माध्यम के रूप में कर सकता है, जिससे पहचान छिपाई जा सके। 2020 में भी ऐसा एक मामला सामने आ चुका है जब मिसाइल उत्पादन के लिए महत्वपूर्ण एक औद्योगिक ऑटोक्लेव को पाकिस्तान जा रहे एक चीनी जहाज पर औद्योगिक उपकरण के रूप में छिपाया गया था। जहाज पर लदे सामान में इतालवी कंपनी निर्मित एक कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन भी शामिल है। भारत करता है सूचनाओं का आदान प्रदान। सीएनसी मशीनों को उन्नीस सौ छियानवे से वासेनार व्यवस्था में शामिल किया गया। ये एक अंतर्राष्ट्रीय हथियार नियंत्रण व्यवस्था है जिसका उद्देश्य नागरिक और सैन्य दोहरे उपयोग वाले उपकरणों के प्रसार को रोकना है। भारत उन बयालीस सदस्य देशों में एक है जो हथियारों में दोहरे उपयोग वाली वस्तुओं व प्रौद्योगिकियों के हस्तांतरण पर सूचनाओं का आदान प्रदान करता है।